आज हम GEOGRAPHY OPTIONAL PAPER के बारे में चर्चा करेंगे, जो आज पेपर फर्स्ट अभी हुआ है उसके बारे में। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैंने एसे राइटिंग के अच्छे लेसन बनाए हैं, क्योंकि एसे राइटिंग में मेरे चार बार UPSC मेंस में बहुत अच्छे मार्क्स है। एक बार मुझे 157 मार्क्स भी प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा मैंने जीएस फर्स्ट और इथिक्स के मॉडल आंसर के वीडियो भी बना दिए, तो आप उनको एक बार ज़रूर देखना। विशेष तौर पर हिंदी मीडियम के स्टूडेंट के लिए ये बहुत ही अच्छे लेसन है, क्योंकि मेरा भी तीन बार UPSC IAS INTERVIEW देने का मतलब अनुभव है उस हिसाब से। तो यहाँ पर जैसे मैंने चार बार GEOGRAPHY मेंस लिखा है, मतलब पहले मेरा सब्जेक्ट GEOGRAPHY था और मैंने इससे चार बार मेंस दिया, तो आप देख सकते हो कि थोड़ा सा इसमें मेरा अनुभव काम आएगा, किस प्रकार इस पेपर को थोड़ा हम एनालिसिस करते हैं। जैसे इसमें सेक्शन जो फर्स्ट है ना, ये इसमें क्या होते हैं, आठ क्वेश्चन आते हैं। जो OPTIONAL PAPER होते हैं ना, उसमें आठ क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से क्वेश्चन एक और जो फाइव है ना, वो अनिवार्य क्वेश्चन है, उनको आपको मतलब इसमें विकल्प नहीं होते, इनको करना ही होता है। बाकी फिर जैसे टोटल हमें पाँच क्वेश्चन करने होते हैं, जिसमें से एक और पाँच कंपलसरी हो गई। बाकी जो तीन क्वेश्चन होते हैं उनमें से दो क्वेश्चन एक एक सेक्शन में से करने होते हैं, बाकी एक क्वेश्चन आप किसी भी सेक्शन में से कर सकते हो। तो जैसे इसमें पहला क्वेश्चन है कि हेलोवीन तूफान पर एक भौगोलिक टिप्पणी लिखी है, तो ये तो आसान मतलब चर्चा में रहा था, मतलब उस हिसाब से इसको कर सकते हैं। इसके अलावा भूजल वैज्ञानिक अनुसंधानों को विश्लेषण करने के लिए मानचित्रण क्यों महत्वपूर्ण है, प्रासंगिक उदाहरणों सहित व्याख्या कीजिए। इसके अलावा सी है, समुद्री संसाधन आर्थिक तौर पर बहुत महत्वपूर्ण है, उपयुक्त उदाहरण उद्धृत करते हुए विवेचना कीजिए। डी है, भारत में वन्य जीवों की वृद्धि को कौन से कारक प्रभावित करते हैं, उनके आर्थिक महत्व की विवेचना कीजिए। और फिर ई है, भारत में दस लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों में जीवंत पर्यावरण से संबंधित समस्याओं की विवेचना कीजिए, इनका प्रबंधन कैसे किया जा सकता है। देखो इसमें यह है कि जैसे ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें तुलनात्मक रूप से ये क्वेश्चन ईजी लग रहे हैं, क्योंकि आपने देखा कि लास्ट ईयर में क्या कर रहे थे, ये जियोमॉर्फोलॉजी के क्वेश्चन वहाँ पर ज़्यादा थे और ऐसी ऐसी स्थलाकृतियाँ पूछ रहे थे जिनका कभी नाम नहीं सुना, मतलब टफ टफ था ये। तो इन पेपर को देख के ये लगता है कि थोड़ा सा तुलनात्मक रूप से इस सेक्शन में जो मुझे जो समस्या फेस होती थी वो अब की बार उतनी नहीं दिख रही है, तो कह सकते हैं कि ठीक ठाक मतलब पेपर बनाया गया है। और इसके अलावा इसमें देखो इंडिया का भी क्वेश्चन पूछ लिया, तो ये आसान क्वेश्चन है, फिर दो क्वेश्चन यहाँ पे इंडिया के पूछ लिए गए हैं। इसके अलावा जो टू क्वेश्चन नंबर है, विभिन्न सिद्धांतों और मॉडलों को उपयोग करते हुए महाद्वीपों और महासागरों के क्रम विकास पर एक निबंध लिखिए। बी है, परिवार विरंजन की संकल्पना, इसकी पुनर्प्राप्ति तथा इस प्रक्रम के कारण दीर्घ शैवाल परवर्ती विस्थापन की विवेचना कीजिए। और सी है, उत्तरी अटलांटिक महासागर की धाराओं और पश्चिमी यूरोप की जलवायु में उनके महत्वपूर्ण भूमिका की व्याख्या कीजिए। तो ये क्लाइमेट से मतलब इजी लग रहा है, थोड़ा सा इजी लग रहा है तुलनात्मक रूप से। और अगला है कि व्याख्या कीजिए कि विभिन्न कारक भारतीय मानसून प्रणाली की उत्पत्ति और विकास को कैसे प्रभावित करते हैं। देखो इसमें पेपर फर्स्ट में ही पेपर टू के क्वेश्चन काफ़ी अच्छे पूछ लिए गए हैं यहाँ पर। इसके अलावा फिर आगे है, जो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे है, थोड़ा सा एक सेकंड, क्वेश्चन थर्ड के बाद में हम देखेंगे यहाँ पे, हाँ थर्ड बी जो है कि वनों उन्मूलन के प्रभावों और कारणों तथा भारत में कृषि के प्रतिरूपों पर इसके प्रभाव की व्याख्या कीजिए। और सी है वाताग्र जनन और वाताग्र विनाश की अभिलाक्षणिक विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। देखो यहाँ पर तुलनात्मक रूप से मैं कह सकता हूँ मेरे पिछले तीन चार मेंस देने के अनुभव से कि इस बार ज्योग्राफी के जो पेपर है वो ईजी पेपर लग रहा है, लेकिन मार्किंग इसमें कैसी होती है वो तो बाद की बात है, लेकिन तुलनात्मक रूप पे पेपर अच्छा है, बहुत अच्छा पेपर है ये। फिर फोर्थ ए के अंदर है अपरदन प्रश्नों की समस्याओं की विवेचना कीजिए और उपयुक्त चित्रों सहित उनके पहचाने की विभिन्न विधियों की व्याख्या कीजिए। और फोर्थ बी है विश्व के अर्धशुष्क प्रदेशों में भू उपयोग और भू आच्छादन और मृदा प्रकार के चारे की मात्रा और गुणवत्ता को प्रभावित करते हुए प्रासंगिक उदाहरणों के साथ विवेचना कीजिए। और फोर्थ सी है भारत में संकटों और आपदाओं के प्रति मानव अनुक्रिया एवं प्रबंधन की विवेचना कीजिए। तो ये सेक्शन जो ए है उसमें चार क्वेश्चन होते हैं और सेक्शन बी में भी चार क्वेश्चन होते हैं। तो अब सेक्शन बी है उसमें से सेक्शन बी का जो पांचवा क्वेश्चन है ये अनिवार्य क्वेश्चन होता है, ये हमें करने ही होते हैं। और यहाँ पर मानव भूगोल के देखते हैं कैसे किस प्रकार के क्वेश्चन आए हैं। तो देखते हैं पहला फिफ्थ ए जनसंख्या वृद्धि के संदर्भ में भारत की खाद्य सुरक्षा का विश्लेषण कीजिए। ऊर्जा संकट के कारणों प्रभावों को पहचानिए तथा इस समस्या के समाधान हेतु उपयुक्त उपाय सुझाइए। सी है गतिशीलता और प्रवासन के बीच भेद कीजिए और भारत में गाँवों से नगरों की ओर होने वाले प्रवासन के कारणों के परिणाम क्या हैं। देखो इसमें पेपर फर्स्ट में ये लग रहा है कि कहीं मतलब इंडिया का मतलब जो सेकंड ज्योग्राफी वो ज़्यादा इसमें पूछा पूछ लिया गया है। इसके अलावा डी है जहाँ आर्थिक वृद्धि लंबी कालावधि तक बनी रहती है वहाँ इसका प्रभाव स्थानिक अर्थव्यवस्था के एक क्रमिक एकीकरण के लिए कार्य करता है, सुस्पष्ट कीजिए। और फिफ्थ ए ई है वर्तमान काल के संदर्भ में वोन थुनन के कृषि अवस्थिति सिद्धांत की प्रासंगिकता पर एक टिप्पणी लिखिए। तो ये भी मतलब अनिवार्य जो क्वेश्चन तुलनात्मक रूप पे ठीक है, एवरेज क्वेश्चन है। और फिर अगला क्वेश्चन है सिक्स नंबर, उसमें सिक्स ए है जनसंख्या वृद्धि संसाधनों उपयोग और पर्यावरण प्रभाव के संदर्भ में माल्थसवाद और नवमाल्थसवाद के परिप्रेक्ष्य की तुलना में उनके भेद कीजिए। सिक्स बी है भूमि अवनयन उत्पादकता और संपोषण संसाधन प्रबंधन के लिए खतरा है, भारत के उपयुक्त उदाहरण लेते हुए व्याख्या कीजिए। और सी है आधुनिक विश्व में अधिकतर सरहदी परिसीमाओं से प्रतिस्थापित कर दी गई कारणों की व्याख्या कीजिए। सेवंथ ए है कस्बों, भारत के कस्बों और नगरों के संदर्भ में संपोषणी विकास हेतु नियोजन के प्रसंग में नगरीय शून्यमत्ता की संकल्पना की विवेचना कीजिए और भारत के मेट्रोपोलिटन नगरों में औद्योगिक अवस्थिति की गत्यात्मकता का विश्लेषण कीजिए। सेवंथ सी है संतुलित मानव विकास के संदर्भ में भारत में लिंग साम्य और समानता पर एक लेख लिखिए, निबंध लिखिए। एट्थ ई ए है विवेचना कीजिए कि विश्व युद्धों के पश्चात मैकिंडर ने अपने दुराग्रह क्षेत्र की सपना को कैसे और क्यों संशोधित किया। एट्थ बी है जन एक मतलब जननता हास और सामाजिक आर्थिक विकास के संदर्भ में विश्व जनसंख्या संक्रमण का एक विवरण प्रस्तुत कीजिए। और एट्थ सी है मानव पारिस्थितिक लोगों और उनके पर्यावरण प्राकृतिक सामाजिक दोनों के पारस्परिक संबंध का अध्ययन है, पारिस्थितिक संकल्पनाओं का उपयोग करते हुए विस्तार से विवेचना कीजिए। तो इस प्रकार ये आज का पेपर फर्स्ट ज्योग्राफी लगा है वो पेपर था। बहुत बहुत धन्यवाद। इन लेसन को आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.